Best scrub in the market. बहुत सारे लोग जो है स्क्रब ढूंढते रहते हैं। सो आज मैं एक स्क्रब का रिव्यू लेके आया हूँ एंड मैंने इसको कंप्लीटली 4 महीने यूज़ किया है। सो 4 महीने यूज़ करने, 4 महीने से भी ज़्यादा हो गया होगा एंड मैंने इसको यूज़ करने के बाद मैंने इसका रिव्यू निकाला है। एंड सो आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक्टिवेटेड चारकोल beardo को activated charcoal face scrub and देखेंगे। So let's start. So जो ये मेरे पास स्क्रब है ये है beardo का activated charcoal face scrub exploiting deep cleansing. So actually पहला जो मेरा इसका वॉश था, रिव्यू था, जो फर्स्ट वॉश मैंने इसको किया था तो मेरे को इफेक्ट फर्स्ट वॉश से ही मिल गया था। मतलब फर्स्ट वॉश में मैं इससे सेटिस्फाई हो गया था। एंड अगर मैं इसको बात करेंगे इसकी पैकिंग से एंड इसकी ब्रांडिंग से, पैकिंग काफ़ी अच्छी है, प्रीमियम सी लगती है एंड ब्रांडिंग भी काफ़ी अच्छी इन्होंने की हुई है। एंड इसका दो चीज़ें आपको मिलती है, एक तो ये आपका ढक्कन है, तो दो पैकिंग मिलती है आपको, नीचे ये पैकिंग मिलती है एंड इसको जब आप ओपन करते हो तब आपका जो स्क्रब है वो ओरिजिनल, तो जो प्राइस है, जो एमआरपी है वो 350 है, एमआरपी 350 है, बट ऑन एन एवरेज आपको 300 के अराउंड मिल जाता है। सेल में हो सकता है और भी कम मिल जाए आपको, बट अराउंड 300 के आपको ये मिल जाता है। एंड इसकी जो सबसे बेस्ट बात ये है कि इसकी फ्रेग्रेंस बहुत ही प्यारी है, ना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है ना ही लाइट है। एंड इसके अलावा ये डेफिनेटली वर्क करता है, मतलब अगर आप इसको यूज़ करोगे ना तो आपको पहली वॉश से ही डिफरेंस मिल जाएगा देखने को। एंड मैंने इसको ज़्यादा नहीं बोलूँगा, बट मैंने इसको अराउंड 6 महीने से ज़्यादा यूज़ किया है। एंड जब से मैंने ये लिया, मैंने इसके अलावा कोई भी स्क्रब ट्राई किया ही नहीं है, तो मैंने इसी को प्रेफर किया है पूरी। एंड इसकी ग्राम की है ये, 100 ग्राम इसका नेट वेट लिखा हुआ है, 100 ग्राम की है, बट डेफिनेटली ये आपका 3-4 महीने आराम से निकाल देती है अगर आप आराम से, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं होता, थोड़ा सा ही बहुत होता है। एंड इसकी एक चीज़ बता दो, जेल की तरह रहती है थोड़ा सा। एक होता है स्क्रब बिल्कुल क्रीम की तरह, एक होता है जेल, तो इसमें वो जेल बेस सा है, थोड़ा सा चिपचिपा सा होता है, जेली की तरह होता है, बट जो है वो प्रॉपरली लग जाता है ना, इजीली एक्सप्लोइट्स करता है, स्किन को काफ़ी अच्छी तरीके से क्लीन करता है, आपको स्मूथ टेक्सचर मिलेगा, रफ नहीं बनाता है, स्मूथ बनाता है। एंड ऑयल जो है, मॉइस्चर वगैरह, Blackheads वो काफ़ी हद तक रिमूव करता है। अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा ही है आपके लिए। एंड अगर आप इसकी बजाय और कोई सा स्क्रब लेने की सोच रहे हैं तो मैंने स्क्रब ट्राई किया था, बॉम्बे शेविंग कंपनी का मैंने स्क्रब ट्राई किया था, एंड मैंने हिमालय का स्क्रब ट्राई किया था, मैंने वॉलनट का जो स्क्रब आता है वो ट्राई किया था। बट काफ़ी स्क्रब ट्राई करने के बाद मैंने ये स्क्रब मंगाया। डेफिनेटली ये मेरे को उन सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। मैंने निविया का भी ट्राई किया था, उससे भी ज़्यादा अच्छा मेरे को ये लगा है। सो अगर मैं ऑन एन एवरेज इसको रेटिंग दूँ तो इसकी मेरे हिसाब से 4.5 रेटिंग होगी। एंड मेरे हिसाब से 4.5 रेटिंग मैं इसको दूंगा, एंड क्योंकि काफ़ी काफ़ी अच्छा ये इफेक्ट देता है। सो इसके अलावा इसमें दो चीज़ें, एक चीज़ मैंने देखी है कि इसमें आपको कूलिंग इफेक्ट नहीं मिलता। मेरे को कूलिंग इफेक्ट ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि समर्स का सीजन है और समर टाइम में अगर आपको कूलिंग इफेक्ट देने वाली चीज़ लगाओ आप चेहरे पे तो बिल्कुल ठंडक मिलती है और काफ़ी अच्छा फील उससे आता है, एंड उससे आपके ब्लड सर्कुलेशन भी इंक्रीज होता है ठंडी उससे। सो कूलिंग इफेक्ट होता तो काफ़ी अच्छा हो सकता था। एंड इसके अलावा इसको इस्तेमाल करोगे, स्क्रब को जब आप इस्तेमाल करोगे तो आपकी स्किन जो है वो क्लीन तो हो जाएगी, बट ग्लो आपको थोड़ा सा देखने को भी मिलता है। <laughs> मैं ही नहीं कहूँगा नहीं मिलता, ग्लो भी मिलता है आपको थोड़ा सा देखने को। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई सेंसेशन नहीं होती है, कोई अब तक साइड इफेक्ट नहीं देखा मैंने इसमें। कोई बहुत सारे होते हैं facewash जो होते हैं जिनके या स्क्रब जो होते हैं जिनसे आपकी स्किन में पिंपल्स ज़्यादा ही हो जाते हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, साइड इफेक्ट बिल्कुल भी मेरे को देखने को नहीं मिला है। एंड प्रॉपरली आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। एंड बेस्ट रिजल्ट के लिए देखो, जो भी आप स्क्रब इस्तेमाल करते हो ना, स्क्रब से पोर्स खुल जाता है, तो उसके बाद आप टोनर इस्तेमाल कर सकते हो जिससे वो पोर्स ब्लॉक हो जाएंगे और दोबारा डर्ट ये Pollution उनमें नहीं जाएगा और जिससे पिंपल्स होने के चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। सो मेरे हिसाब से बहुत अच्छा स्क्रब है, आप ले सकते हो। एंड ये थी आज की वीडियो। कमेंट करके हमें ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी, एंड अगर आपको आपने यूज़ किया तो इसका रिव्यू ज़रूर बताना यार हमें कमेंट करके कि अगर आपने यूज़ किया तो कैसा लगा आपको। एंड अगर आप किसी और चीज़ का रिव्यू चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करना, मुझे इंस्टाग्राम पे भी डीएम कर सकते हो, मैं वहाँ पे भी आपको जवाब ज़रूर दूंगा। So bye bye, take care, see you in the next video.